आज मैं आप लोगों के लिए एक अच्छी डिस्क बनाने जा रही हूँ यह मैंने लिया है शक्कर और शक्कर से हम बनाना सीखेंगे तगार चलिए फिर रेड़ी करते हैं और तगार कैसे बनाया जाता है यह लेड़ू और पेड़े में अगर इसे यूज किया जाए तो काफ काफी स्वादिष्ट होता है चलिए फिर रेड़ी करते हैं फ्रेंड्स हमने कड़ाई रख दी है और कड़ाई काफी गरम हो चुकी है अब इसमें हम डाल देंगे सब कर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी एक कफ इसे हमें चलाना है थोड़ा-थोड़ा करके बस नीचे ना लगने पाए यह देखे फ्रेंड्स हमारा जो तागार है और चाशनी है काफी गाड़ी हो रही है इसे अभी हम और थोड़ा जलाएंगे कि काफी बूरे की तरह हो जाएगा यह देखें यह काफी गाड़ी हो गई है चार्चनी अब इसे थोड़ी दिर के लिए हम गैस को आफ कर देंगे और आराम से यह जम जाएगी यह देखें फ्रेंज जमना रेडियो हो गया है अभी जैसे जैसे ठंडी होती जाए कि यह देखें फ्रेंज थोड़ा साइसे अभी हम और ठंडा कर लेंगे यह देखें फ्रेंज धेर सारी हमारी तगार बन गई है अब इससे हम अस्वादिष्ट लेड्डू और पेड़े बना सकते हैं देखिए कैसे सूख रही है फटाक से कितनी जल्दी जल्दी इसका लेड्डू पेड़े भी बनाईए खाईए और अपना और वो मेरे कमेंट बाक्स पर सेयर करने ना होले फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एंगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक के और थैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो